साथियों नमस्कार, मैं हूं neeraj_bhai_patel और आप देख रहे हैं national_janmat। नाच मेरी बुलबुल तुझे पैसा मिलेगा, कहां कदरदान तुझे ऐसा मिलेगा। आज जब इस घटनाक्रम के बारे में रिसर्च कर रहा था तो अनायास ही ये गाना मेरे मन में बार-बार कौंध रहा था। इस वीडियो को देखिएगा, समझ में आ जाएगा कि बुलबुल कौन है और कदरदान कौन। दरअसल सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने एक बार फिर से मोदी सरकार को तगड़ी डोज दी है। इस बार ये डोज केंद्र सरकार और गुलाम ब्यूरोक्रेसी के गठजोड़ को लेकर के है। डीवाई चंद्रचूड़ ने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता से स्पष्ट शब्दों में पूछा, क्या पूरे देश में एक ही IAS अधिकारी बचा है जिसको मोदी सरकार दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी के रूप में देखना चाहती है? क्या चीफ सेक्रेटरी नरेश कुमार के अलावा किसी अन्य IAS ऑफिसर में इतनी योग्यता नहीं कि वो दिल्ली का चीफ सेक्रेटरी बन जाए? यह पूरा मामला दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार के बीच में जो बार चल रहा है ब्यूरोक्रेसी को लेकर, उसी से संबंधित है। आपको याद होगा कुछ दिन पूर्व सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली सरकार के पक्ष में निर्णय देते हुए कहा था, चूंकि दिल्ली सरकार जनता के वोटों से चुनकर आई है, इसलिए किस ब्यूरोक्रेट से उसको काम लेना है उसकी ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार दिल्ली सरकार को होना चाहिए। इस आदेश से तिल मिलाई मोदी सरकार संसद में बिल लेकर के आ गई और उसने दिल्ली सरकार से यह अधिकार छीन लिया। इसी रस्साकस्सी के बीच में दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी नरेश कुमार का इसी 30 नवंबर को रिटायरमेंट है, लेकिन केंद्र सरकार उनको सेवा_विस्तार यानी एक्सटेंशन देना चाहती है। इस मामले में दिल्ली सरकार सुप्रीम कोर्ट तक पहुंची और कहा कि अगर केंद्र सरकार और चीफ सेक्रेटरी के बीच में कोई गठजोड़ नहीं है तो क्यों केंद्र सरकार नरेश कुमार को ही चीफ सेक्रेटरी बनाए रखने पर अड़ी है। दिल्ली सरकार की तरफ से पेश हुए एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी स्पष्ट तौर पर कहते हैं, केजरीवाल सरकार अपना पसंदीदा चीफ सेक्रेटरी नहीं बनाना चाहती, बल्कि नियम से बनाना चाहती है। सबसे सीनियर IAS ऑफिसर बना दो, या उपराज्यपाल और मुख्यमंत्री तय कर ले, या मुख्यमंत्री से 5 सीनियर IAS के नाम लेकर आप ही तय कर दो, लेकिन किसी IAS ऑफिसर को बिना वजह सेवा_विस्तार क्यों दे रहे हो? ये बिना वजह जो शब्द है यही तो खतरनाक है। दरअसल इस समय पूरे देश की ब्यूरोक्रेसी इनाम और मकसद दो शब्दों से सबसे ज्यादा प्रभावित है। केंद्र सरकार को जिस ब्यूरोक्रेट्स में गुलामी के लक्षण नजर आए उसको इनाम देने के लिए सेवा_विस्तार दिया जाता है। इसके पीछे मकसद शब्द छुपा होता है और मकसद बेहद खतरनाक होता है। मतलब जो सर झुका करके मोदी सरकार के हर मकसद में महत्वपूर्ण भूमिका निभाए उसी को एक्सटेंशन का इनाम मिलता है।
महज इस मामले में नहीं, इससे पहले आपको याद होगा ईडी के डायरेक्टर संजय कुमार मिश्रा का एक दो बार नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा अवैध करार दिए जाने के बावजूद तीन तीन बार सेवा विस्तार दिया गया। जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया अब नहीं, तब ईडी का डायरेक्टर वो भी कार्यवाहक बनाया गया। अब आप कहेंगे महज दो मामले संयोग भी हो सकते हैं, तो आपको इस सरकार का पूरा काला चिट्ठा थमा देता हूं। आईबी प्रमुख और रॉ चीफ के पद से सामंत कुमार गोयल रिटायर हुए, उनको सेवा विस्तार दिया गया। केंद्रीय गृह सचिव पद से अजय कुमार भल्ला रिटायर हुए, उनको सेवा विस्तार दिया गया। केंद्रीय गृह सचिव के तौर पर अजय कुमार भल्ला ने देश का क्या भला किया यह तो नहीं कह सकता, लेकिन मोदी सरकार या यूं कहें संघीय एजेंडे में जितने भी महत्वपूर्ण मामले गृह विभाग से संबंधित थे, सब में अजय कुमार भल्ला ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, यानी कि मकसद पूरा किया तो इनाम मिला। राकेश अस्थाना सबको याद होगा, सीबीआई के तत्कालीन डायरेक्टर से खूब विवाद हुआ था। गुजरात के आईपीएस हैं, अमित शाह के बेहद करीबी माने जाते हैं, सेवा विस्तार देकर के दिल्ली पुलिस का कमिश्नर बना दिया गया। कैबिनेट सचिव राजीव गाबा याद होंगे, रिटायरमेंट के बाद विस्तार दिया गया। उत्तर प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी रिटायर होने वाले थे, दस दिन पहले अचानक से उत्तर प्रदेश भेजा जाता है, एक सेवा विस्तार दिया जाता है, फिर रिटायरमेंट होने वाले थे, दूसरा सेवा विस्तार दिया जाता है। अब देखना है इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को रिटायर हो रहे हैं, अब तीसरा सेवा विस्तार मिलता है या नहीं। दरअसल जब किसी अधिकारी को सेवा विस्तार दिया जाता है तो उसको गुलामी का इनाम जरूर दिया जाता है, लेकिन वो कई ऑफिसर्स से उनका वाजिब हक छीन लेता है। मान लीजिए किसी अधिकारी को एक साल के लिए ही सेवा विस्तार मिला, उस एक साल में तमाम IAS और आईपीएस ऑफिसर जो उस पद पर आने के योग्य थे वरिष्ठता क्रम में, वो स्वाभाविक तौर पर रिटायर हो जाएंगे। एक व्यक्ति को एक्सटेंशन मिलने के कारण उस व्यक्ति को उसका वाजिब हक नहीं मिल पाया। यहां एक साल नहीं, कई कई बार कई कई साल एक्सटेंशन दिया जाता है। ऐसे भी मौके आते हैं जब चुनाव आयुक्त के तौर पर अशोक लवासा मोदी सरकार से आंख में आंख डाल करके सवाल कर रहे थे, मतलब जो चुनाव आयुक्त का काम होता है वही कर रहे थे। अशोक लवासा को इतना प्रताड़ित किया गया कि उनको पद तो छोड़िए, देश छोड़कर ही भागना पड़ा। बाद में उनके पूरे परिवार को परेशान किया गया, महज इस वजह से कि मोदी सरकार का चहेता व्यक्ति अशोक लवासा के रहते हुए देश का मुख्य चुनाव आयुक्त नहीं बन पाता। अशोक लवासा चले गए, बाद में वो बड़ी आसानी से मुख्य चुनाव आयुक्त के पद पर बैठ गया। इसमें कोई दो राय नहीं कि अभी तक chief justice of India D Y Chandrachud ji ने अपनी इमेज इस तौर पर बना के रखी है कि वो मोदी सरकार के सामने झुकते नहीं हैं, लेकिन महज बयानबाजी से काम नहीं चलेगा। ईडी डायरेक्टर के मामले में सुप्रीम कोर्ट बार बार नियुक्ति अवैध बताती रही और बार बार टाइम भी देती रही। कहीं नरेश कुमार के मामले में भी ऐसा ना हो कि बयान दे दिए जाएं, मीडिया हाइप ले ली जाए कि मोदी सरकार से लड़ते हुए दिख रही है। यहां मौका लड़ते हुए दिखने का नहीं बल्कि कानून और संविधान बचाने का है। बार बार मोदी सरकार अपने चहेते रीढ़ विहीन गुलाम ब्यूरोक्रेट्स को एक्सटेंशन क्यों देती है? इस मामले में इस पे लकीर खींच देनी चाहिए कि बिना किसी ठोस वजह के किसी गुलाम ब्यूरोक्रेट्स को इनाम और मकसद पूरा करने के लिए एक्सटेंशन ना दिया जाए। तब तो मानूंगा कि चीफ जस्टिस साहब वास्तव में व्यवस्था परिवर्तन करना चाहते हैं, वरना महज मीडिया अटेंशन पाने के लिए गाल बजाते रहना चाहते हैं, यही समझा जाएगा। देखते रहिए National_Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।